कि अगर आप हमारे चैनल पर नए तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के बाद इसके साइट में जो बैल आइकन है उस पे प्रेस कीजिए यहां आपको आल का उप्षन मिलेगा उस पे सलाइट कीजिए सो तरट हमारे नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेगी हमारे वीडियोस देखने के बाद उन्हें like कीजिए, share कीजिए सभी के साथ, share करने के बाद प्लीज नीचे जाके comment करके बताएगे कि आपको हमारे वीडियोस कैसे लगे Thank you so much गुड मानिंग फ्रेंड्स टूडे वी विल स्टिडी डिवीजन एल्गोरिद्म ओफ पॉलिनोमियल्स इन टेंथ स्टेंडर्ड मैथ्स चैप्टर टू पॉलिनोमियल तो हम लोग दोस्तों पॉलिनोमियल्स को किस तरह से डिवाइड करते हैं उसको हम सिखेंगे तो you have polynomial px इक्वल टू 2x square प्लस 3x प्लस 1 as a dividant and diviser dx इक्वल टू x प्लस 2 आपके पास 2 polynomials हैं ये first वाला polynomial ये dividant and this is divisor तो हम लोग क्या करेंगे कि जो dividant है उसको index के descending order में पहले write करेंगे means x power 2 here x power 1 उसके बाद constant means 2x square plus 3x plus 1 इसको ऐसे अंदर write करेंगे इस तरह से हम draw करेंगे अब यहाँ पे हम divident write करेंगे sorry यह divident हुआ diviser को यहाँ पे write करेंगे x plus 2 अब आपको क्या imagine करना है कि इसमें maximum power 1 है यहाँ पे maximum power 2 x से means किसे multiply करें कि x square बन जाए आपका यहीं पे सोचना है तो यहाँ पे x से multiply करोगे x का x में multiply करोगे तो x square होगा साथ में यहाँ coefficient के रूप में 2 लाना है तो means यहाँ पे 2 से multiply करोगे तो 2x multiply by x equal to 2x square यही हमको ध्यान रखना है first term की बार 2x का multiply x में तो 2x square इसके बाद 2x का multiply 2 में करेंगे तो 2 to 4 4x है plus 4x इसके बाद इसको ऐसे line draw करनी है फिर नीचे यहाँ पे जो भी आयापका उसकी sign change करनी है मिन्स यह plus है तो minus हुआ यह भी plus है minus हुआ अब simple 2x square 2x square से cancel यहाँ पे 3x positive minus 4x यहाँ पे पहले plus था minus हो गया है इसकी sign हम लोग count करेंगे minus minus 4x 4x में से 3x को subtract करेंगे मिन्स minus 1x तो 1 right करते नहीं तो minus x plus 1 यहाँ पे x plus 2 divisor फिर से right करेंगे अब हमें सोचना है कि minus x किस तरह से आएगा minus 1 से multiply करेंगे x में तो minus 1 multiply by x equal to minus x minus 1 multiply by 2 equal to minus 2 सेम वही प्रोसेस इसकी sign change करेंगे plus इसकी भी sign plus यहाँ पे देखो यह plus x यह minus x cancel होके 2 plus 1 यहाँ पे plus 1 plus 2 यानि यह 3 इस तरह से यह remainder आगया आपका तो मिन्स आपका qx यानि qt equal to आगया 2x minus 1 2x minus 1 means 2x minus 1 और रिमेंडर रिमेंडर equal to 3 rx equal to 3 तो फ्रेंड्स इसके लिए एक दूसरा भी मेथड है यह तो long division मेथड है एक simple मेथड है उसको हम लोग simply ऐसे यूज करके अपना answer ला सकते हैं उसके करेंगे second मेथड सबसे पहले हम लोग dividend के coefficient को write करेंगे यहाँ पर dividend का coefficient यानि x square का coefficient 2 x का coefficient 3 and constant 1 है इसको ऐसे line ड्रॉ करेंगे ऐसे diviser x plus 2 equal to 0 put करेंगे तो x equal to आपका आएगा minus 2 तो यहाँ पे हम minus 2 write करेंगे सबसे पहले यहाँ पे 0 write करेंगे इतना ही process द्यान में रखना है minus 2 multiply by 0 0 अब इसमें क्या करेंगे कि 0 आया तो इन दोनों को plus करेंगे तो यहाँ पे आएगा 2 यहाँ पे आपका आगया 2 2 का multiply multiply यहाँ पे 2 minus 4 यहाँ पे minus 4 यहाँ पे write करेंगे इन दोनों को add करेंगे minus 1 minus 1 का multiply minus 2 में 1 2 means plus 2 आया यहाँ पे इनको plus करेंगे यह 3 यह लास्ट टर्म जो होगा वही remainder होगा बाकी जो आएंगे वो सब coefficient होगे कैसे qx equal to यह था x square का coefficient यह होगा x का coefficient means जितनी index होगी उससे एक कम यहाँ पे x square था यहाँ पे आप देखिए x square means quadratic polynomial यहाँ पे linear polynomial बनेगा means x का coefficient को 2x उसके बाद minus 1 2x minus 1 and rx equal to आपका आगया 3 तो in both case answer will be same I hope you will like this video and share it maximum thank you thanks a lot रड़ous please break अ je atual बचillon यह ह क Ал